Hey guys, welcome back. Let's do a MOVIE REVIEW OF Chup. Truthfully बोलूँ तो ये मूवी देखने से पहले मैं काफ़ी डाउटफुल था कि इस मूवी को देखना चाहिए या नहीं देखना चाहिए, बट आखिरी में मैंने डिसाइड किया कि लेट्स सी द मूवी। और इस मूवी को देखने के बाद तो मैं बस एक ही बात कह सकता हूँ कि ये एक ट्रिब्यूट है, टेक्निकली देखा जाए तो एक गिफ्ट है या फिर एक मोन्टाज है आपके दत्त साहब के लिए, और कुछ नहीं। एक अलग ही स्टोरी लाइन है इसकी, एक अलग ही कॉन्सेप्ट है, एक ऐसा टॉपिक है जिसे अभी तक किसी ने टच नहीं किया है, और इस मूवी में, इस मूवी के द्वारा तो बहुत अच्छा काम किया है इन्होंने देखा जाए तो। तो क्या है स्टोरी इस मूवी की? वेल, देखा जाए तो एक साइकोपैथ है जिसको मूवी से बहुत ज़्यादा प्यार है। वो उन लोगों को ढूंढ ढूंढ के मार रहा है जो मूवीज़ की गलत रेटिंग दे रही हैं। मतलब कोई अच्छी मूवी है जिसकी रेटिंग उन्होंने बहुत कम दी है, वो जाके उन लोगों को मार रहा है। So you can see a critic for a critic. See, Mister Balki is not an regular director, he is a different brand of movies. जो उन्होंने मूवीज की हैं उनका नाम आप नहीं जानते होंगे तो मैं आपको बता देता हूँ। चीनी कम, पा, शमिताभ, की एंड का, तो इनकी पिछली मूवीज रही हैं वो काफ़ी हटके रही हैं, काफ़ी अलग सोशल कॉज की रही हैं। तो मैं एक्सपेक्ट कर रहा था इस मूवी से भी कुछ अलग, जिससे मैं काफ़ी प्रभावित हुआ हूँ। तो इस मूवी के जो राइटर्स रहे हैं वो खुद मिस्टर Balki रहे हैं, रवि सेन रहे हैं और ऋषि विरमानी भी रहे हैं। ये तीनों मिलके ना एक अलग टाइप की खिचड़ी बनाए हैं भाई, और वो खिचड़ी ना आपको धीरे-धीरे परोसा जा रहा है मूवी में, और खिचड़ी बड़ी टेस्टी है। तो यू आर लाइक अबे सालो एक साथ दो, एक साथ दो, और दो, और दो। Different and very emotional kind of movie, you know that. आप इसमें खो जाओगे, झूठ नहीं बोल रहा हूँ आपसे, आप इसमें खो जाओगे and you not be like movie मत खत्म करो, let the movie go on, you will be in that kind of roller coaster. So the movie is about a young man, um, जो मूवी से बहुत ज़्यादा प्यार करता है, स्पेशली द गुरु दत्त एरा। तो ये उन क्रिटिक को ढूंढ ढूंढ के मार रहा है जो, अ, मूवीज़ को बुरा रेटिंग देते हैं, जिनका रेटिंग अच्छा होना चाहिए था। और इसके, अ, अंदर दो पर्सनैलिटीज़ हैं, और आपको कॉन्स्टेंटली मूवी में दिखेगा कि ना बंदे के सर में ना आवाज़ें गूंज रही हैं। तो struggling with his own self, his own trauma that he has faced in his life. Dutt साहब जो थे वो मूवीज़ को ऐसे शो करते थे जैसे कि हमारा समाज है। He used to show the goods, the bads, the ugly of the society. उसी व्यक्ति को एक मोन्टाज, एक ट्रिब्यूट देने की कोशिश की गई है इस मूवी से। और जो इसका स्क्रिप्ट है वो ऐसा लिखा गया है, ऐसे पेस में रखा गया है कि आप इस मूवी से कभी बोर नहीं होते। यू डोंट फील कि मूवी में खुद छूट रहा है, you, you are always engaged throughout the movie. Movie में love स्टोरी डालने की कोशिश की गई है, पर वो स्वाद अनुसार है, बहुत कम डाला गया है, जिससे मूवी का ना स्पेस कम नहीं हो रहा, पेस जो है वो डिस्टर्ब नहीं हो रहा। It Salman, Salmaan is like a rock star dude, मतलब परफॉर्मेंस वाज आउटस्टैंडिंग, मतलब ही इज अ स्टार, मतलब वो बंदा ना bollywood में रहने वाला है। This kind of movies what Bollywood need, this kind of stars what Bollywood needs actually. Try to understand कि बंदा जो है वो स्प्लिट पर्सनालिटी को पोर्ट्रे कर रहा है। He has to be good, he has to be evil, तो it's different, it's difficult to do. तो बंदा अच्छे से किया है और ये एक फिक्शनल मूवी को लाइव करना बहुत मुश्किल होता है भाई, जो सलमान ने बहुत अच्छे से किया है। या Shreya Dhanwanthary, इनके बारे में भी मैं कुछ ज़्यादा नहीं बोल सकता क्योंकि इनका रोल जो था मूवी में बहुत कम था, वो भी बहुत अच्छा था यार, बुरा नहीं था। She also is very lovable. Sunny paaji was outstanding, मतलब सनी जी को देख के मज़ा आ गया। He was impressive dude. हमें हैंडपंप उखाड़ते हुए नहीं मिले वो, बट यार हमें वो कूदते हुए बहुत मिले। मतलब उनको देख के मज़ा आ रहा था क्योंकि ना वो एक्टिंग भी कर रहे थे, एक्शन भी कर रहे थे और वो ना सिर्फ वन लाइन पंच पंच नहीं बोल रहे थे, वो ना प्रॉपर इंटरेक्ट कर रहे थे सबसे। तो it was good to see a seasoned an experienced actor given that kind of a role, a important what you call a moving role. तो अच्छा लगा उनको देख के यार। Pooja Bhatt की बारी, तो मैं इनके बारे में कुछ बोलना नहीं चाहता। मुझे लगा था इनका कैमियो होगा, बट ये काफ़ी लंबा कैमियो हो गया था। मैं इनको वैसे भी देख के बोर होता हूँ, तो I have nothing to say about her. Okay, थी तो थी मूवी में, otherwise I don't care. Saranya ma'am, the mother of southern India. Well, इनकी एक्टिंग तो हमेशा लाजवाब रहती है यार, मतलब मैं तो इनको देखने चले जाऊँ मूवी, मुझे इतनी पसंद आई है। तो इनकी स्टोरी जो थी एक ब्लाइंड लेडी का काम कर रही थी जिनको मूवी से बहुत प्यार रहता है। As a matter of fact ये एक स्टूडियो के पास ही रहती हैं और ये अलग ही दुनिया में रहती हैं कि जिस दुनिया में वो खुद हीरोइन है। Means to imagine that a person is blind but is wondering कि मैं इस लाइफ कैसे होती अगर मैं हीरोइन होती। It's a very difficult thing to portray और शरण्या जी ने इसे बहुत अच्छे से किया है भाई। आपको ये मूवी देखने जानी है तो she is actually one of those reasons, please इन्हें देखनी चाहिए आप। Now talking about the direction of the movie, now जैसे मैं इतने बार बोल चुका हूँ, ये एक मोन्टाज है दत्त साहब के लिए, ये एक ट्रिब्यूट है उनके लिए, और ना कि ट्रिब्यूट है दत्त साहब के लिए, बट ट्रिब्यूट है ये mumbai शहर के लिए। जो लोकेशंस इन्होंने शो किए हैं, जो गलियाँ, जो posters of the movies of the past, all those play a very important role throughout the movie. आप उनसे कनेक्ट कर सकते हो, you can feel the connection of the lead and those portraits throughout the movie. आप बिल्कुल भी डिस्कनेक्टेड या फिर डिसअपॉइंटेड नहीं होंगे उनके डायरेक्शन से। तो yeah it was a very good movie. Now talking about the music, Aman Pant was the music director of the movie. तो इनकी जो म्यूजिक थी थ्रू आउट द मूवी वो काफ़ी सूथिंग भी थी और काफ़ी डरावनी भी थी। इन्होंने कई सारे पुराने गानों को अच्छे से यूज़ किया है, अच्छी जगह प्लेस किया है। The fear factor and the surprising factor में जो म्यूजिक रहता है वो उन्होंने बहुत अच्छे से यूज़ किया है। Means I love the placement of the music that he used. बहुत अच्छा म्यूजिक था मूवी में यार, प्लीज़। तो एट लास्ट मैं क्या कहूँ मूवी के बारे में, मैं इसे फाइव आउट ऑफ फाइव दूँ, मुझे लगता है वो कम होगा। सी, ये मूवी उन लोगों ने बनाया है जिनको मूवी से मोहब्बत है। जैसे मुझे मूवी से बहुत प्यार है यार, मैं ऐसी कोई मूवी नहीं होता जो मिस करता हूँ। And I barely find anything wrong with the movie. This movie is actually made by people who love the movies and don't want to earn from it, but show their talent, show their love for the movies. उनको रेस्पेक्ट देने के लिए जो फिल्म मेकर्स इसमें रहे हैं, जो उन्होंने काम इसमें किया है, उनको रेस्पेक्ट देने के लिए जाओ। हाँ, मूवीज़ में आपको कुछ फ्लॉस मिल सकती है, but they are negligible man. आप उसको ऐसे ही इग्नोर कर दोगे क्योंकि मूवी आपको बांध के रखती है। तो मेरे हिसाब से तो मूवी को five, five out of five मिलना चाहिए। बाकी अगर आपको कुछ लगता है तो आप दीजिए और मुझे बताइए कैसा लग रहा है, ठीक है।